नमस्ते, मैं आपका अपना भाई एडवोकेट नरेंद्र कुमार राणा मुआना आज आपके समक्ष फिर एक नई वीडियो में एक नई मुद्दे पर चर्चा के साथ। देखिए, भारतीय जनता पार्टी की 10 सीटें हरियाणा लोकसभा में हैं, जिनमें से छः को bjp ने जो है ना टिकटों का आवंटन कर दिया और चार पे पेंडिंग है। जो पेंडिंग है वो रोहतक, हिसार, सोनीपत और कुरुक्षेत्र, ये चार सीटों पे टिकटें अभी और चांसेज हैं मोस्ट प्रोबेबली कल जो है टिकटें अनाउंस हो जाएँगी। देखिए अब किस सीट पे किसकी लॉटरी खुलने वाली है ये तो भविष्य के गर्भ में है, लेकिन परसों से मुझे कंफर्म हुआ था, कुछ विश्वसनीय सूत्रों ने बताया था कि कुरुक्षेत्र की सीट पे जो है माननीय चौधरी vedpal जी एडवोकेट, जो करनाल के स्थायी निवासी और पिछला विधानसभा चुनाव उन्होंने पुंडरी से लड़ा था, उनकी टिकट कुरुक्षेत्र लोकसभा से फाइनल कर दी गई है। <clears throat> तो और वो डिजर्व भी करते हैं क्योंकि वो भारतीय जनता पार्टी के हरियाणा की इकाई के एक जाने माने चेहरे हैं, बहुत बड़ा चेहरा है। और माननीय vedpal जी में एक सच्चे राजनेता के बहुत सारे गुण हैं और ईमानदारी उनमें कूट कूट कर भरी है। पढ़े लिखे हैं, जमींदार फैमिली से आते हैं, बहुत ही सज्जन पुरुष हैं। फिर बात करेंगे सोनीपत में। सोनीपत में देखिए सांसद ramesh kaushik की टिकट कटना तय है, क्योंकि एक तो उनकी जो cd वाला जो झूठ है सच है वो तो अब किसी को नहीं पता, लेकिन ज़्यादातर ऐसी बातें झूठी ही फैलाई जाती हैं विपक्ष के द्वारा। हाँ, ये तय है कि उनको टिकट अब की बार भारतीय जनता पार्टी सोनीपत से या कहीं से भी लोकसभा नहीं लड़ाने वाली। <clears throat> तो सोनीपत से किसे टिकट देंगे किसे नहीं, ये भी कहना जल्दबाजी होगी, दो दिन बाद अपने आप ही सामने आ जाएगा। रोहतक से रणदीप हुड्डा की जो है टिकट ज़्यादातर मानी जा रही है कि वो उनको मिलेगी रोहतक से। फिर जो है हिसार, हिसार में कुलदीप बिश्नोई का चुनाव लड़ना लगभग तय है।
उसके बाद बीजेपी की जो 10 की 10 लोकसभा सीटें जीतने का जो उनका अपना एजेंडा है, देखिए मैं आपको बता दूँ कि बीजेपी हरियाणा में 10 की 10 सीटें लोकसभा की अब की बार 2024 के लोकसभा चुनाव में जीतने वाली है। क्यों? क्योंकि एक तो जो है ना, माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने जो ये मुख्यमंत्री हरियाणा को बदल दिया, ये अपना तुरुप का चल दिया। क्योंकि ओबीसी का मुख्यमंत्री देना और वो भी इतना सज्जन पुरुष, नायब सिंह सैनी जैसा सुलझा हुआ नेता। हालाँकि नायब सिंह सैनी जब ना विधायक थे, ना सांसद थे, ना मंत्री थे, ना प्रदेश अध्यक्ष थे, ना मुख्यमंत्री थे, मेरी उनकी मित्रता और जान पहचान मुलाकात तब से है। हम पहली दफा जो है स्वर्गीय रतनलाल कटारिया जी के घर पे मिले थे, तो मैं तब से इनको जानता हूँ, तो मैं लगभग 20 साल से इनको जानता हूँ। तो नायब सिंह सैनी बहुत ही सज्जन पुरुष हैं, बहुत अच्छे सुलझे हुए नेता हैं, बड़े सादगी में जीवन जीने वाले इंसान हैं और हर कार्यकर्ता की उंगली पकड़कर उसको उठाने वाले नेता हैं। और जो हरियाणा में जाट समाज रुष्ट था जाट आंदोलन के बाद से, उसको भी बीजेपी अब की बार साधने में लगी हुई है। और हालाँकि जाट समाज जो है बीजेपी से रुष्ट हो सकता है हरियाणा इकाई से, न कि सेंटर से, और ये इलेक्शन सेंटर का है। जाट समाज 90% वोट मोदी के लिए देगा। जब बात देश की आती है तो मोदी से ऊपर कुछ नहीं है, नरेंद्र मोदी से ऊपर कोई नेता नहीं है भारत के अंदर। भारत की जो आज साख दुनिया में है वो कभी किसी नेता के बस की नहीं थी, जो भूतकाल में जितने भी नेता हुए। हालाँकि हमारा बीजेपी का भी एक जो है प्रधानमंत्री पहले अटल बिहारी वाजपेयी जी रहे, लेकिन ये जो बात नरेंद्र मोदी में है वो कभी किसी में नहीं रही। अब मुद्दे की बात पे आते हैं। देखिए, जेजेपी से अभी-अभी बीजेपी की सरकार अलग हुई है। मैं आपको बताता चलूं कि जेजेपी जननायक जनता पार्टी हरियाणा में एक सिंगल एमएलए भी नहीं जीत सकती, एमपी जीतना तो बहुत दूर की बात है। <clears throat> जाट जो है जेजेपी के नेताओं को दौड़ा दौड़ा के पीटेंगे। जब ये वोट मांगने जाएँगे तो जाटों के अंदर इतना जहर, इतना गुस्सा जेजेपी के लिए है, बहुत ज्यादा। जेजेपी का बहुत बुरा हाल होने वाला है अब की बार। और बीजेपी की सरकार लोकसभा में भी बनेगी और विधानसभा में भी बनेगी। ये तो हम बात कर रहे थे जो है ना बीजेपी की मौजूदा वोट परसेंटेज की लगा लो या फिर आप मौजूदा वोटों की संख्या की बात कर लो, सरकार बनेगी या नहीं बनेगी। अब बात करते हैं बीजेपी के नेताओं की। देखिए, जैसे कि मैंने पहले भी कहा था कि एक cd प्रचलन में है जो कि बताई जाती है कि सांसद ramesh kaushik की है, जो हमारे यहाँ सोनीपत लोकसभा के सांसद है। मेरा गांव भी सोनीपत लोकसभा में आता है, तो वो मेरे भी सांसद है और मेरी उनसे पर्सनली बड़ी अच्छी जान पहचान और मुलाकात रही है। वो स्वभाव से बहुत अच्छे नेता हैं, बहुत अच्छे सांसद भी हमारे यहाँ वो साबित हुए। हालांकि किशन सिंह सांगवान का कोई जवाब नहीं था। किशन सिंह सांगवान जैसा कोई भी सांसद आज तक भारत पूरे हरियाणा के अंदर उनके बाद कोई नहीं बना और उनसे पहले भी कोई नहीं बना था। आंसू आ जाते हैं किशन सिंह सांगवान को याद करके, मेरे खुद के भी, क्योंकि मैंने उनके साथ काम किया हुआ है। उनके चुनाव लड़ने में, दो दो चुनाव लड़ने में उनके साथ मैंने काम किया हुआ है और उनसे मेरी अक्सर मुलाकातें होती थी, पर्सनल भी मुला, बड़ी मुलाकातें होती थी। गोहाना में जाकर के भी मुलाकातें होती थी, सोनीपत में जाकर के भी मुलाकात होती थी। और जब वो चुनाव के सिलसिले में इधर आते थे या किसी पार्टी फंक्शन में किसी में आते थे तो सफीदों में उनसे बड़ी मुलाकातें होती थी। किशन सिंह सांगवान के बाद सोनीपत ही नहीं अभी तो पूरे हरियाणा को कोई ऐसा सांसद नहीं मिला। अब बात करते हैं cd की। cd देखिए झूठ है सच है ये तो हम नहीं जानते, लेकिन पर्सनली चरित्र दो तरह के होते हैं। एक पर्सनल चरित्र होता है और एक समाज के लिए चरित्र होता है। समाज के लिए, राजनीति के लिए, समाज का भला करने के लिए ramesh kaushik की जी का चरित्र बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा था। हाँ, ये जो लांछन उन पे लगा है ये झूठ है कि सच है ये तो हम नहीं जानते, लेकिन अगर सच है तो गलत है, अगर झूठ है तो भी बहुत गलत हुआ। किसी की छवि को खराब करना, किसी पे झूठे इल्जाम लगाना, ये बहुत बड़ा अपराध है भगवान की नज़रों में। उसकी सजा भी जरूर मिलती है ऊपर वाले से।
देखिए, मैं खुद एक वकील हूँ, इसलिए जानता हूँ कि यहाँ जो दंड विधान है, इससे भी कहीं ज़्यादा सक्षम दंड विधान ऊपर वाले का है। और जब ऊपर वाले की जो लाठी चलती है, ऊपर वाला जब दंड विधान के अनुसार दंड देता है तो बहुत गहरा दंड होता है। उस दंड का कोई जवाब नहीं होता, उसकी कोई अपील नहीं होती। वो अपने आप में सुप्रीम पावर है। तो इसलिए कभी भी ऐसा गलत काम कभी किसी के साथ नहीं करना चाहिए। और सच में भी अगर किसी से ऐसा अपराध हुआ है, ऐसी गलती हुई है, तो आम पब्लिक को इस तरह की बातों को ज़्यादा <clears throat> मुखरता के साथ फैलाना या चर्चा का विषय नहीं बनाना चाहिए। जो भी है, कुछ दिन बाद अपने आप सत्य सामने आ ही जाता है। और रही बात सोनीपत से चुनाव लड़ने की, जो भी भारतीय जनता पार्टी एमपी का टिकट देके जिसे भी भेजेगी, वो कोई भी हो, उसके चेहरे पे कमल का फूल ही देखा जाएगा और कमल के फूल को ही लोग वोट देंगे। तो हमने आज दो शख्सियत का जिक्र किया। एक cd प्रकरण के लिए Ramesh kaushik जी का करना पड़ा और एक जो है हमने चौधरी vedpal जी का किया और तीसरा हमने थोड़ा सा nayab saini जी का किया था। अब मैं आपको बताऊं कि हरियाणा में एक से एक प्रतिभाशाली इंसान पड़े हैं। कब कौन किसके सामने आए, कब समाज में कौन अपने आप को साबित करके दिखा सके, ये अलग विषय है, क्योंकि हर एक इंसान को मौका नहीं मिलता। जिसको मौका मिलता है वही अपने आप को साबित करके दिखा सकता है। और अब जो मौका मिला है वो श्री nayab saini जी को मिला है। हालांकि वो छह महीने के मुख्यमंत्री अभी हैं, अगले विधानसभा चुनाव होने से पहले, लेकिन वो इन छह महीने में अपने आप को साबित करके दिखाएंगे और वो दिखा सकते हैं। उनके पास एक मौका है, उनके पास एक जो है पारी खेलनी है, उन्होंने एक पारी है उनके पास। देखिए, bjp और कांग्रेस में एक अंतर समझना पड़ेगा। कोई भी पार्टी कभी बुरी नहीं होती, लेकिन कुछ समय ऐसे होते हैं जब किसी भी दल में कोई भी नेता अच्छे हो सकते हैं।
और आज भारतीय जनता पार्टी में जो नेता हैं, जो शीर्ष नेतृत्व भारतीय जनता पार्टी का है, जैसे कि नरेंद्र मोदी और योगी आदित्यनाथ, राजनाथ सिंह, अमित शाह जैसे लोग, इनका कोई मोल नहीं, इनका कोई जवाब नहीं। ऐसी शख्सियत हिंदुस्तान की राजनीति में हर रोज हर रोज नहीं आती। तो जब ये अब हैं तो इनका सदुपयोग भारत को करना चाहिए। इनको पूरी की पूरी तन मन धन से सहारा दे करके पूरी वोट परसेंटेज के साथ इनकी सरकार सत्ता में काबिज करवानी चाहिए, ताकि ये देश का भला कर सके और हम इनका जो है सदुपयोग कर सकें। भारतीय जनता पार्टी को जिस मकसद के साथ केंद्र सरकार में 2014 के अंदर लाया गया था, वो उन्होंने पूरा करके दिखाया, जैसे कि राम मंदिर, धारा 370। ये दोनों मुद्दे ऐसे हैं जो हिंदुस्तान का ऐसा कोई बच्चा नहीं जिसकी आंखों में ये रड़कते नहीं थे। ये दोनों मुद्दे किसने हल करके दिखाए? भारतीय जनता पार्टी की नरेंद्र मोदी सरकार ने। तो मैं आपको बता दूं कि कुछ मुद्दे ऐसे भी होते हैं, कुछ टॉपिक ऐसे भी होते हैं जो आम जनमानस को नहीं पता होते, एकदम से उनके ध्यान में नहीं होते, और ऐसे हजारों मुद्दे होते हैं। लेकिन वो मुद्दे वो जो है नरेंद्र मोदी के दिमाग में है, इसलिए वो जब तीसरी टर्म में जीत करके आएंगे, सरकार बनाएंगे, तब उन मुद्दों पे ध्यान देंगे जिनको पब्लिक नहीं जानती और वो देश के लिए अच्छे हैं। देखिए, आज के दिन हमारा जो नॉर्थ इंडिया है, यहीं से सबसे बड़ी ताकत bjp को मिलती है, जो कि जरूरत है, जरूरी है। और मैं एक मुद्दे पे और बात करना चाहता हूं। जो सिखिज्म है, सिख जो, मैं उसको धर्म तो नहीं कहता, पंथ कहूंगा, क्योंकि धर्म तो उनका भी सनातन है। और फिर अगर आप मेरी पर्सनल सोच पूछेंगे तो ये जो धर्म होते हैं, ये धर्म धर्म नहीं होते, धर्म जिनको आजकल हम फर्ज कहते हैं, आसान भाषा में समझना तो हम उसे धर्म कहते हैं, धर्म कह सकते हैं। तो जो सिख लोग हैं, इनमें कुछ परसेंटेज जो खालिस्तानी माइंडेड हैं, कुछ परसेंटेज, कुछ एक लोग, बहुत कम गिनती के लोग, वो बीजेपी को सिरे से नकारते हैं, कट्टर विरोधी हैं। क्यों? क्योंकि बीजेपी देश की जड़ें गहरी कर रही है, मजबूत कर रही है। और वो जो खानिस खालिस्तानी दिमाग के लोग हैं, वो नहीं चाहते कि देश की जड़ें मजबूत हों। वो चाहते हैं कि भारत की जड़ें खोखली होंगी तो हम जो है गृह युद्ध की स्थिति पैदा कर पाएँगे और अपनी खालिस्तान की आवाज़ को बुलंद कर पाएँगे। और अगर गृह युद्ध भारत में होगा तो हम अपना खालिस्तान मांग सकते हैं और ले सकते हैं। उनकी ऐसी सोच है, इसलिए वो हर एथिक्स वाली सरकार या नरेंद्र मोदी जैसी सरकार या हिंदुइज्म की सरकार नहीं देख के राजी। देश का भला करने वाली सरकार उनको नहीं चाहिए, देश का नुकसान करने वाली सरकार उनको चाहिए। तो पंजाब की भरपाई जो है, पंजाब में तेरह लोकसभा सीटें हैं। पंजाब में से चार या पाँच तो भारतीय जनता पार्टी एक तरफा जीती हुई है। तो मुझे लगता है कि अब की बार सात या आठ जो है लोकसभा भारतीय जनता पार्टी पंजाब में जीतने वाली है। लेकिन एक लोकसभा ही जरूरी नहीं होती, उसके बाद विधानसभा भी चाहिए होते हैं किसी भी राजनीतिक दल को। केंद्र में सरकार चलाने के लिए राज्यसभा भी चाहिए होती है और राज्यसभा विधानसभा जीतने के बाद ही मजबूत हो पाती है और बन पाती है। हमें ये ध्यान देना पड़ेगा। इसलिए जिस सरकार को हम केंद्र में बिठाते हैं, नीचे स्टेट में भी उसी पार्टी की सरकार चाहिए होती है। और क्षेत्रीय दलों को इसलिए जो है नहीं लाना चाहिए क्योंकि फिर वो राज्यसभा के नाम पे बार्गेनिंग करते हैं। तो पार्टियाँ केंद्र में आम जो है बड़ी पार्टियाँ दो हैं, कांग्रेस और बीजेपी। बीजेपी का कोई मुकाबला नहीं किसी के पास, बीजेपी के साथ किसी का कोई कंपैरिजन नहीं हो सकता। बीजेपी से अच्छा दल कोई राजनीतिक दल भारत में, भारत की भलाई के लिए, भारत के भविष्य के लिए कोई नहीं हो सकता। तो आज की वीडियो में ये कुछ मुद्दों पे हमने चर्चा करी। आ, मैं समझता हूँ कि वीडियो बहुत लंबी ना हो जाए, फिर एक अगली वीडियो में फिर एक नए मुद्दे के साथ आएँगे और एक फिर अलग से एक नए मुद्दे पर चर्चा करेंगे। आज की चर्चा का समापन यहीं पे करते हुए मैं आप सबों को हाथ जोड़कर प्रणाम करता हूँ और आपसे एक विनती करता हूँ कि आप मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को शेयर कीजिए। मैं आप सभी का बहुत बहुत आभारी हूँ। धन्यवाद।